सड़क पर एक विशालकाय मगरमच को देखकर भगदर मच गई ये मगरमच आठ फूट से भी ज्यादा लंबा पताया जा रहा है इस मगरमच के सड़क पर होने से जाम के हालाद बन गए बहुत देर तक जब वन अमला नहीं पहुचा तो ग्रामीडों ने खुद रसी से बाद कर मगरमच को नदी में छोड़ दिया अचानक से शिप्पूरी में सड़क पर आठ फूट से ज्यादा लंबे विशाल काई मगरमच को धेख हुआ तिराहे के हनुमान मंदिर के सामने रोड पर तहलते हुए देखा गया सुभा सुभा ये नजारा ग्रामीडों ने देखा तो सभी घबरा गए ये ग्रामीड अपने मवेशों को जंगल में चरने के लिए छोड़ने जा रहे थे जब एका एक मगरमच पर नजर पड़ी तो ग्रामीडों ने ठाने में और वन विवाग को इसकी सूचना दी पुलिस मौके पर पहुची मगर वन विवाग को भी अधिकारी करमचारी मगरमच का रेस्क्यू करने मौके पर नहीं पहुचा काफी देड तक बीत जाने के बाद जब सडकों पर जाम लगने लगा तो फिर वन विवाग को सूचना दी गई जिस पर एक वन करमचारी ने बताया कि हमने वरिष्ट अधिकारियों को सूचना दी है लेकिन लंबा इंतवार करने के बाद धी जब कोई वन अमला वहां नहीं पहुचा ऐसे में ग्रामीडों ने उसे रस्ती से बांध कर खेतों से होते हुए नदी में ले जाकर छोड़ दिया वन विवाग के जिमेदारों को ग्रामीडों ने बार बार आगरें किया था उसके बावजूत भी वहां वन अमले का कोई भी करमचारी अधिकारी नहीं पहुचा आप देख रहे हैं दखल न्यूज